तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि जिस मोटर में चार वायर होते हैं उसमें कौन सा वायर रनिंग होता है और कौन सा स्टार्टिंग होता है और कौन सा वायर कॉमन होता है। इसे आप series board और multimeter के थ्रू कैसे चेक कर सकते हैं और इसके अलावा जिस मोटर में चार वायर होते हैं उसमें आप capacitor का connection किस तरह से कर सकते हैं इसके बारे में जानेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों जब हम मोटर को वाइंडिंग कराते हैं तो कोई मोटर में तीन वायर दिए जाते हैं और कोई मोटर में चार वायर दिए जाते हैं। तो दोस्तों ये जो मोटर है इसमें चार वायर दिया गया है। तो दोस्तों चार वायर जो इसमें दिया गया है वह दो कलर में, यानी कि दो कलर ब्लैक में दिया गया है और दो कलर रेड में दिए गए। तो दोस्तों ये जो कलर है उस कलर के हिसाब से हमें क्या पता चलता है, तो इसे आप समझ लीजिए। जैसे कि इसमें दो वायर ब्लैक कलर में, तो यह दो वायर एक ही कलर में है, यानी कि इस मोटर का एक कॉइल का तार है। और इसमें दो वायर रेड कलर में दिया गया है तो यह इस मोटर का दूसरे कॉइल का वायर है। तो दोस्तों बस हमें इतना ही पता चलता है, बट हमें दोस्तों यह पता नहीं चलता कि कौन सा रनिंग का है और कौन सा स्टार्टिंग का है। तो दोस्तों इसे पता करने के लिए हमें series board या multimeter के थ्रू चेक करना पड़ता है, तो इसे हम आपको वीडियो के दौरान सिखाएंगे। तो दोस्तों उससे पहले यदि आपके मोटर में चार वायर दिया गया है और वो चार वायर एक ही कलर में है या अलग अलग कलर में दिया गया है, तो आप कैसे चेक कर सकते हैं कि कौन सा वायर रनिंग, स्टार्टिंग और कॉमन है। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको series board के थ्रू चेक करके सिखाएंगे और उसके बाद आपको multimeter के थ्रू भी आपको चेक करके दिखाएंगे कि किस तरह से आप पता कर सकते हैं कि कौन सा रनिंग, कौन सा स्टार्टिंग और कौन सा कॉमन है। तो सबसे पहले हम आपको series board के थ्रू चेक करके दिखाएंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ पर series board ले लिया है। तो दोस्तों अगर आपके पास series board नहीं है तो आप ऊपर आई बटन में जो लिंक शो हो रहा है उसे आप क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं और series board बना सकते हैं। तो आपको यहाँ पर चेक कैसे करना है उसे आप समझ लीजिए। दोस्तों आपको ये जो मोटर का चार वायर दिया गया है तो उसमें आपको क्या करना है, series board का किसी भी एक वायर को मोटर का जो चार वायर दिया गया है उसमें का किसी भी एक वायर में टच करके रखना है और जो series board का दूसरा वायर है उससे बाकी का वायर में टच कर करके देखना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इन दो तारों के साथ हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है, यानी कि हमें इसमें कंटिन्यू मिल रहा है। यानी कि दोस्तों ये जो दो वायर है यह हमारे इस मोटर का एक ही कॉइल का तार है। तो दोस्तों इस तरह से आप पता कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, ये जो दो तार है उसे हम साइड में कर लेते हैं, क्योंकि ये जो दो, दो तार है यह हमारे इस मोटर का एक ही कॉइल का तार है और जाहिर सी बात है ये जो दो तार बचा हुआ है मोटर का दूसरे कॉइल का तार होगा। तो हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं इसमें हमें कंटिन्यूटी मिल रहा है, यानी कि ये जो हमारा मोटर का दूसरे कॉइल का तार है। मगर दोस्तों हमें यह पता नहीं चला है कि कौन सा रनिंग का है और कौन सा स्टार्टिंग का है। इसे आपको पता करना है। तो आपको कैसे पता करना है हम आपको बताएंगे। तो आपको क्या करना है, आपको दोनों कॉइल को चेक करना है और आपको यह देखना है कि किस कॉइल के साथ हमारा बल्ब ज़्यादा जल रहा है और किस कॉइल के साथ हमारा बल्ब कम ग्लो कर रहा है। तो चलिए हम इसे चेक करते हैं और देखते हैं।
तो दोस्तों हम ये जो कॉइल है इसमें चेक करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बल्ब हमारा ग्लो कर रहा है, उसे आपको ध्यान में रखना है। और उसके बाद हम दूसरे कॉइल में चेक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा बल्ब पहले के मुकाबले हल्के से ज़्यादा ग्लो कर रहा है। तो हम आपको दोबारा दिखाएंगे यहाँ पर। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जिस दो वायर के साथ हमारा बल्ब ज़्यादा ग्लो करता है वह हमारे स्टार्टिंग कॉइल का तार होगा और जिसके साथ हमारा बल्ब कम ग्लो करता है वह हमारे रनिंग कॉइल का होगा। तो हम यहाँ पर आपको दोबारा दिखा देते हैं। आप देख सकते हैं इसमें हमारा बल्ब हल्का कम ग्लो कर रहा है और ये जो रेड वाली कॉइल है, वायर है, उसमें हमारा बल्ब हल्का सी ज़्यादा जल रहा है। यानी कि जो दो वायर रेड कलर में है यह हमारा इस मोटर का स्टार्टिंग कॉइल का तार है और जो ब्लैक वाली वायर है वह हमारे इस मोटर का रनिंग कॉइल का तार है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप पता कर सकते हैं। और दोस्तों कॉमन वायर की बात करें तो इसे कॉमन वायर को बनाना पड़ता है, जिससे हम आपको वीडियो के लास्ट में बताएंगे। तो अब दोस्तों हम आपको multimeter के थ्रू चेक करके दिखाएंगे कि किस तरह से आप multimeter के थ्रू चेक कर सकते हैं कि कौन सा रनिंग स्टार्टिंग है। तो आपको multimeter का जो मोड है उसे बजर मोड में रख लेना है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो चार तार दिया गया है कोई भी कलर का हो, आपको multimeter का एक प्रॉब को किसी भी एक प्रॉब किसी भी एक वायर में टच करके रखना है और बाकी का जो वायर है उसमें टच कर करके देखना है। तो यहाँ पर हमारा कंटिन्यू नहीं मिला तो हम यहाँ पर देखते हैं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं इन दो तारों के साथ हम टच कर रहे हैं तो हमारा multimeter में रीडिंग शो हो रहा है बीप साउंड के साथ, यानी कि ये जो दो तार है वह हमारे इस मोटर का एक ही कॉइल का तार है। अब जो दो तार बचा हुआ है वह दूसरे कॉइल का तार होगा ही होगा। तो हम यहाँ पर चेक करके देख लेते हैं। तो इसमें हमें कंडक्टिविटी मिल रहा है, यानी कि दोस्तों ये जो दो, दो तार है वह हमारे इस मोटर का दूसरे कॉइल का तार है। अब दोस्तों हमें यह पता करना है कि कौन सा दो तार हमारे रनिंग का है और कौन सा दो वायर स्टार्टिंग का है। तो आपको दोनों कॉइल को चेक करना है। आपको कॉइल तो पता चल चुका है, तो हम इस कॉइल में देखते हैं, इसमें 175 के आसपास हमें रीडिंग शो हो रहा है। यानी कि दोस्तों जिस कॉइल में आपका रीडिंग ज़्यादा शो होगा वह आपका रनिंग कॉइल का होगा और जिसमें आपका कम शो होगा वह आपका स्टार्टिंग का होगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं 120 के आसपास हमें रीडिंग शो हो रहा है, यानी कि ये जो दो तार है वह हमारे स्टार्टिंग कॉइल का तार है। और ये जो ब्लैक वाली वायर है इसमें हमारा रीडिंग 175 शो हो रहा है, यानी कि ये हमारा रनिंग कॉइल का तार है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप पता करके जान सकते हैं। अब दोस्तों बारी आती है capacitor का कनेक्शन करने का। तो उसके सबसे पहले आपको इस कॉमन वायर बनाना होगा। तो आपको क्या करना है, एक वायर आपको रनिंग कॉइल से लेना है और एक तार आपको स्टार्टिंग कॉइल से लेना है, यानी कि पहले कॉइल से और दूसरे कॉइल से एक एक वायर लेना है और आपको आपस में इस तरह से जोड़ देना है। और इस तरह से दोस्तों ये जो कॉमन वायर है वह बन जाता है।
अब इसके बाद दोस्तों जो दो तार बचा हुआ है, एक रनिंग का और एक स्टार्टिंग का, और उन दो तारों पे आपको क्या करना है, बस capacitor को लगा देना इस प्रकार से। अब बारी आती है दोस्तों इसके बाद सप्लाई देने की, तो सप्लाई का एक बार आपको इस कॉमन वायर में आपको जोड़ना ही जोड़ना है, ठीक है। और सप्लाई का जो दूसरा वायर होगा उसे आपको capacitor वाले किसी भी एक पॉइंट में जोड़ना है, यानी कि दोस्तों एक तरफ का वायर में जोड़ेंगे तो आप मोटर का डायरेक्शन उल्टा घूमेगा और एक तरफ का वायर में आप जोड़ेंगे तो आपका मोटर का डायरेक्शन सीधा घूमेगा। यानी कि आप मोटर को जिस डायरेक्शन में चलाना चाहते हैं उस तरफ का जो पॉइंट है वहां पर आप सप्लाई का दूसरा वायर जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।